सेकेंड वर्ल्ड वॉर से तबाह हुए यूरोप में परचेजिंग पावर बिल्कुल भी गिर चुकी थी। यूरोप में सिर्फ भुखमरी और गरीबी का आलम था। ऐसे में अमेरिकन कंपनीज अपने प्रोडक्ट को यूरोप में बेच नहीं पा रही थी। यूरोप हमेशा से दुनिया की कंपनीज के लिए एक बहुत ही ल्यूक्रेटिव मार्केट रहा है, क्योंकि यूरोप आपको पता है कि एक कंज्यूमरिस्टिक सोसाइटी है। अमेरिकन कंपनीज यूरोप में अपने पांव पसारना चाहती थीं, लेकिन ऐसे यूरोप में जो कि तबाह हो चुका है वहां पर वो अपने पांव नहीं पसार सकती थी। ऐसे में यूरोप में जगह ले रहा था कम्युनिज्म। कम्युनिज्म का प्रभाव धीरे-धीरे करके दबे पांव यूरोप में अपनी जगह बना रहा था। कम्युनिस्ट आइडियोलॉग्स यूरोप में लोगों को ये बातें बता रहे थे और काफी हद तक सफल भी हो रहे थे कि आपकी इस तबाही, आप में यूरोप में ये जो मंजर नजर आ रहा है, इसका कारण सिर्फ और सिर्फ कैपिटलिज्म है, तो आपको कम्युनिज्म के शरण में आना चाहिए। इस स्थिति से उबरने के लिए और यूरोप में अपने खोते हुए इन्फ्लुएंस को बनाए रखने के लिए अमेरिका ने चला एक मास्टर स्ट्रोक, और वो मास्टर स्ट्रोक था कुछ और नहीं बल्कि मार्शल प्लान, जिसको कि अमेरिका के इतिहास में अभी तक की सबसे अच्छी फॉरेन पॉलिसी इनिशिएटिव और सबसे सफल फॉरेन पॉलिसी इनिशिएटिव मानी जाती है। इस मार्शल प्लान के तहत किया क्या गया? इस मार्शल प्लान के तहत यूरोप को बड़े पैमाने पर फाइनेंशियल एड दी गई, ग्रांट्स दिए गए। यूरोप को फिर से बनाने के लिए वहां पर रिहेबिलिटेशन प्लान चलाए गए, रिकंस्ट्रक्शंस किए गए और यूरोप को फिर से उनके पैरों पर खड़ा किया गया। और इसके अंतर्गत 13.5 बिलियन डॉलर्स की फाइनेंशियल एड अमेरिका के द्वारा यूरोप को पहुंचाई गई, जो कि ज्यादातर इन देशों में गई जो आप देख सकते हैं। ये 13.5 बिलियन डॉलर आपको सुन के बहुत छोटी रकम लग रही होगी, लेकिन ये बात भी कब की है? ये बात है 1948 की, आज से 75 साल पहले लगभग। और आज के समय में अगर आप इसको देखेंगे तो लगभग ये बनता है 178 या 180 बिलियन डॉलर्स के आसपास की रकम। और इस प्लान के बाद यूरोप का नक्शा धीरे-धीरे कर करके बदल गया, यूरोप अपने पैरों पर खड़ा हो गया। लेकिन इतना ही नहीं हुआ, एक और बहुत बड़ी चीज हुई और वो ये कि यूरोप में अमेरिका का इन्फ्लुएंस हमेशा हमेशा के लिए स्टैब्लिश हो गया और यूएसएसआर पूर्वी यूरोप और सेंट्रल एशियन कंट्रीज तक ही सीमित रह गया। और ये कोल्ड वॉर जो कि यूएसए और यूएसएसआर के बीच में शुरू हुई, उसमें अमेरिका की पहली जीत थी, जो कि आगे चलकर यूएसएसआर की हार पर ही परिणित हुआ।
तो ये कहानी मैं आपको क्यों सुना रहा हूँ, ये वीडियो का टाइटल तो कुछ और था, हम लोग तो बात करने वाले थे शायद चाइना के बारे में। जी हाँ, देखिए ऐसे ही एक इनिशिएटिव की बात करें, मार्शल प्लान के थ्रू अमेरिका ने जिस प्रकार से अपना इन्फ्लुएंस यूरोप के ऊपर बनाया, चाइना भी ऐसा ही दुनिया में अपना एक इन्फ्लुएंस बनाने की कोशिश कर रहा था। उसको भी लगा 2010 के बाद जबकि उसकी फाइनेंशियल कंडीशन इंप्रूव हो गई, उसको लगा कि दुनिया में अपना अब स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस बड़ा करने का समय आ गया है। और उस स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस को बड़ा करने के लिए उन्होंने अपनी एक ड्रीम प्रोजेक्ट शुरू की, जो कि वहां के इस समय के चाइनीज प्रेसिडेंट शी जिनपिंग के दिमाग की उपज मानी जाती है, उनका ब्रेन चाइल्ड माना जाता है। Belt and road initiative. ये बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के नाम, इसके लिटरल मीनिंग पर मत जाइएगा। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का असली में जो मतलब है वो कुछ और है। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव का मतलब होता है, बेल्ट का मतलब हो गया कि लैंड पर बनाए जाने वाले कॉरिडोर, और रोड का मतलब हो गया कुछ मैरीटाइम कॉरिडोर्स। तो ये बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव बनाई गई जिसमें कि रोड पर बनाए जाने वाली ऐसे छह कॉरिडोर्स थे, जिनमें आता है चाइना मंगोलिया रशिया कॉरिडोर, फिर China Bangladesh India corridor, China Indo China corridor, China Pakistan corridor, China Central Asia West Asia corridor और चाइना और यूरेशियन कॉरिडोर, जिसको हम लोग यूरेशियन लैंड ब्रिज भी बोलते हैं। और उसके अलावा ये मैरीटाइम सिल्क रोड आप देख रहे हैं। तो इस प्रकार की एक महत्व, महत्वाकांक्षी परियोजना इन्होंने शुरू की। ये परियोजना का स्केल आप ऐसे समझ सकते हैं। अभी मैंने आपको मार्शल प्लान के बारे में बताया। मार्शल प्लान में जो अमेरिका ने फंडिंग की थी वो थी 13.5 बिलियन डॉलर्स की, जो कि आज के हिसाब से देखा जाए तो बनती है लगभग 178 बिलियन डॉलर्स। लेकिन चाइना की ये इनिशिएटिव लगभग 1000 बिलियन डॉलर्स, मतलब वन ट्रिलियन डॉलर की इनिशिएटिव। ऐसे वन ट्रिलियन डॉलर की बड़ी इनिशिएटिव भी कहते हैं कि चाइना के लिए वो काम नहीं कर पाई जो कि अमेरिका के लिए मार्शल प्लान ने कर लिया था। और इसीलिए इस प्लान को बोला गया कि जो BRI है चाइना के लिए ही बैकफायर कर रहा है। इन्होंने, चाइना ने इतना सारा पैसा भी खर्च किया और उसके बावजूद वो जो इससे परिणाम चाहते थे वो चाइना को मिल नहीं पा रहा। इसीलिए चाइना को अब बदलनी पड़ी अपनी स्ट्रैटेजी और उनको लॉन्च करना पड़ा एक नया इनिशिएटिव, जिस इनिशिएटिव को हम लोग बोलते हैं ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव। तो आखिर BRI क्यों फेल हुआ? बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के फेल होने के पीछे क्या कारण है, उसमें क्या-क्या चैलेंजेस थी, क्या प्रॉब्लम्स आई, और फिर उसके बाद उन्होंने कैसे उसको काउंटर करने के लिए ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव लॉन्च किया, और इस ग्लोबल डेवलपमेंट इनिशिएटिव में BRI के सामने क्या खूबियाँ हैं, BRI में कौन सी कमियाँ थी जिसको ग्लोबल Development Initiative दूर करने जा रहा है। हेलो एवरीवन, आप देख रहे हैं vaids ics का यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है प्रशांत। चलिए एक एक करके इसमें देखना शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज देखिए, अगर Belt and Road Initiative की बात करें तो इसकी लॉन्चिंग हुई थी 2013 में। पहली बार शी जिनपिंग चाइना से बाहर निकलकर किसी बड़े इनिशिएटिव की लॉन्चिंग कर रहे थे और इसकी लॉन्चिंग हुई कजाकिस्तान में। कजाकिस्तान में उस समय इस इनिशिएटिव का नाम रखा गया था one belt one road initiative, ओबॉर नाम से। कजाकिस्तान में इसकी शुरुआत की गई और इसी तरह से इंडोनेशिया में इस इनिशिएटिव की लॉन्चिंग की गई, which is which was maritime silk route. लेकिन धीरे-धीरे करके आप देखेंगे कि उस समय ही सेंट्रल एशियन कंट्रीज ने इसको ज्वाइन कर लिया और आगे चलकर इसको लगभग दुनिया के 140 देशों ने इसको साइन किया। 140 देश इसमें शामिल हुए। दुनिया में आप जानते हैं एक सौ पंचानवे देश हैं, लेकिन ये 140 देश जो कि इस रीजन में पड़ते हैं, इन्होंने इसको, इस इनिशिएटिव के किसी ना किसी हिस्से को साइन किया, उसमें शामिल होने का प्रयास किया। तो इस प्रकार की आपको एक बड़ी इनिशिएटिव देखने को मिलती है। कहा जाता है कि अमेरिका की सबसे बड़ी ताकत है अलायंसेस। चाइना ने उसको काउंटर करने के लिए बनाया मदर ऑफ ऑल अलायंसेस। देखिए यहाँ पर मैं इस मैप के लिए माफी चाहता हूँ, जो भी हम लोग मैप यूज करते हैं वो ज़्यादातर इंटरनेशनल एजेंसीज के द्वारा दिए गए हैं, जिसमें भारत का गलत मैप दिखाया जाता है। मैं इसके लिए पहले ही क्षमा प्रार्थी हूँ। तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि शुरू किया गया BRI, लेकिन BRI में कई सारी तरीके की प्रॉब्लम्स आने लगे, चैलेंजेस आने लगे, और जिसके कारण Belt and Road Initiative ठीक ढंग से आगे नहीं बढ़ पाया। सबसे पहला जो उसमें कारण आया वो था कोविड pandemic. कोविड pandemic के कारण देखिए अल्टीमेटली ये जो अगर हम लोग बात करें BRI की, BRI में चाइना करने की क्या कोशिश कर रहा था। BRI के अंतर्गत ये जो अभी हम लोगों ने देखे कि ये छह बेल्ट्स बनाए जा रहे हैं और उसके बाद मैरीटाइम सिल्क रूट बनाई जा रही है, इसके अंतर्गत चाइना बड़े पैमाने पर इन्वेस्टमेंट कर रहा है इन पार्टनर कंट्रीज में, वहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट्स को लॉन्च करने के लिए। अब मान लीजिए कि चाइना की कंपनीज जो सामान बनाती हैं उनको यूरोप तक पहुंचाना है, तो रास्ते में जितने भी कंट्रीज आएँगे उन कंट्रीज को वो उसमें पार्टनर बनाना चाहते हैं। उन्होंने उन कंट्रीज से बात की, उन्होंने कहा कि आपका infrastructure अगर कमज़ोर है, हम आपके देश में infrastructure इंप्रूव करने में हेल्प कर सकते हैं, हमारी कंपनीज आपके यहाँ पे infrastructure डेवलपमेंट करने में मदद करेंगी, और अगर आपको किसी प्रकार की फंडिंग की आवश्यकता है तो हम उन प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस भी कर सकते हैं। तो बड़े इंफ्रास्ट्रक्चरल लोन प्रोवाइड किए जाने थे।
BRI प्रोजेक्ट के अंतर्गत अल्टीमेटली करना यही था। तो अगर COVID-19 pandemic आ गया और चाइना में उसके बाद से एक इकोनॉमिक स्लो डाउन देखने को मिलना शुरू हो गया, अगर ये दोनों चीज़ें हो जाएंगी कि COVID-19 pandemic आ गया, चाइना में इकोनॉमिक स्लो डाउन आ गया, तो चाइना की माली हालत खुद खराब हो गई, उनकी फाइनेंशियल कंडीशन अब वैसी नहीं रह गई कि वो बड़े बड़े इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रोजेक्ट्स को फंड कर सके। और अगर वो फंड नहीं कर पाएंगे तो ऑब्वियसली ये BRI खतरे में पड़ता हुआ नजर आएगा। इसके बाद जो पार्टनर कंट्रीज है, पार्टनर कंट्रीज में ज़्यादातर देशों में देखा गया कि वो डेट के, जो चाइनीज़ डेट के दबाव में आते गए, आते गए, आते गए। इसको कहा गया कि वो चाइनीज़ डेट ट्रैप में फंस रहे हैं। तो दुनिया भर में चाइना की जो, चाइना देखिए कोशिश क्या कर रहा था BRI से, चाइना BRI से कोशिश कर रहा था अपना स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस बढ़ाना, अपना स्फीयर ऑफ इन्फ्लुएंस बढ़ाना, अपना इमेज मेकओवर करना। लेकिन यहाँ पर चाइनीज़ डेट ट्रैप करके पूरे दुनिया भर में फेमस कर दिया गया, पॉपुलर कर दिया गया कि चाइना छोटे देशों को, गरीब देशों को, डेवलपिंग कंट्रीज को डेट ट्रैप में फंसा रहा है। और ऐसे कुछ उदाहरण देखने को भी मिले। इसके कारण से जो BRI का मोमेंटम था वो कहीं ना कहीं गिरते हुए नजर आया। BRI अपना मोमेंटम खोता रहा। और भी कई सारी तरीके के चैलेंजेस आप देख रहे हैं, जैसे कि ये जो फंडिंग कर रहे थे, शुरुआत में अगर देखा जाए तो लगभग 2015 के आसपास जिन देशों को, जिन पार्टनर कंट्रीज को इन्होंने फंड किया, उसमें से सिर्फ 5% के आसपास कंट्रीज ऐसे थे, पार्टनर कंट्रीज ऐसे थे जो कि बहुत बड़ी कोई फाइनेंशियल डिस्ट्रेस झेल रहे थे। लेकिन 2022 में जब इन्होंने फंडिंग की है तो देखा गया कि 60% लोन्स ऐसे देशों में दिए गए जो कि ऑलरेडी फाइनेंशियल डिस्ट्रेस में है। और यही कारण है कि और चाइना लगातार हर वर्ष अगर हम लोग एनुअल लोन्स की बात करें जो BRI प्रोजेक्ट के अंदर में सैंक्शन किए जा रहे हैं, उसमें लगातार गिरावट देखने को मिल रही है। इसलिए कहा जा रहा है कि BRI शायद अपना मोमेंटम कहीं ना कहीं खो रहा है। इसके बाद जो मैंने, मैंने जैसे अभी डेट की बात की, डेट ट्रैप में फंसे हुए कई सारे देश जो डिफॉल्ट कर गए, उनमें से एक श्रीलंका है, पिछले साल आपने उसको डिफॉल्ट होते हुए देखा। उसके बाद आपने पाकिस्तान को डिफॉल्ट होते हुए देखा कि पाकिस्तान चाइना का लोन अब रीपे करने में कैपेबल नहीं है। इसी तरीके से आपने जाम्बिया को देखा कि जाम्बिया और चाइना के बीच में काफ़ी टेंशन्स बढ़ी जब जाम्बिया ने बोला कि आपने हमको गलत इंटरेस्ट रेट पे लोन दे दिया है, अब अपने इस इंटरेस्ट को हम लोग रीनेगोशिएट करेंगे। और चाइना और जाम्बिया के बीच में काफ़ी टेंशन्स देखने को मिली। तो इस तरह से आपको पार्टनर कंट्रीज के साथ में इनके रिलेशनशिप भी प्रभावित होते हुए नजर आ रहे हैं और दुनिया में चाइना की जो इमेज है वो भी खराब होते हुए नजर आ रही है। इसके अलावा BRI में एक और प्रॉब्लम थी, वो ये कि BRI प्रोजेक्ट काफी डिसेंट्रलाइज मैकेनिज्म में चल रहा था। BRI प्रोजेक्ट कोई एक सेंट्रलाइज प्रोजेक्ट नहीं है, उसके अंतर्गत बहुत सारे छोटे-छोटे छोटे-छोटे प्रोजेक्ट्स हैं और उन प्रोजेक्ट्स को जो फाइनेंसिंग मिल रही है, जो फंडिंग मिल रही है, वो भी अलग-अलग एजेंसीज से। इन प्रोजेक्ट्स को जो मॉनिटरिंग हो रही है वो भी अलग-अलग जगहों से मॉनिटरिंग हो रही है। तो ये काफ़ी डिसेंट्रलाइज मॉडल है। इसलिए कहा जा रहा है कि इस प्रोजेक्ट की सर्टेनिटी नहीं है, काफ़ी अनसर्टेनिटी बनी हुई है और अनसर्टेनिटी के साथ-साथ इसमें सस्पिशन बना हुआ है। दुनिया के कई सारे एक्सपर्ट्स इस बात पर क्वेश्चन उठा रहे हैं कि आखिर अल्टीमेटली चाइना का ऑब्जेक्टिव क्या है। इस तरीके के छोटे-छोटे प्रोजेक्ट्स और वो भी इतने ज़्यादा इंटरेस्ट रेट पर वो कर क्यों रहा है, और वो भी ऐसे देशों में क्यों कर रहा है जहां पर उसको पता है कि उन देशों की फाइनेंशियल कंडीशन ऐसी नहीं है जो कि ऐसे प्रोजेक्ट्स को पूरा कर सकते हैं और वापस इनका लोन रीपे कर पाएंगे। तो क्या वो जानबूझकर ऐसे देशों को चुन रहा है, जानबूझकर ऐसे प्रोजेक्ट्स में फाइनेंसिंग कर रहा है जिसको पता है कि ये रीपे नहीं होगा, तो यहां पर इनका अल्टीमेटली इन्फ्लुएंस बढ़ जाएगा, वो वहां पर कोई एक एसेट प्रोक्योर कर लेंगे। ऐसा हो सकता है जैसा कि श्रीलंका में देखने को मिला कि उन्होंने हम्बनटोटा पोर्ट को फाइनेंस किया। हम्बनटोटा पोर्ट की फाइनेंशियल वायबिलिटी बहुत ज़्यादा नहीं थी, उसके बावजूद उन्होंने उस प्रोजेक्ट को फंड कर दिया। श्रीलंका में वो पोर्ट कंप्लीट होने के बाद उसमें जो उम्मीद की जा रही थी कि जितना कैश फ्लो होगा, श्रीलंका गवर्नमेंट की जितनी अर्निंग होगी उस प्रोजेक्ट से, उस पोर्ट से, वो हो नहीं पाई। तो श्रीलंकन गवर्नमेंट लोन रीपे नहीं कर पाई और अगर चाइना का लोन उन्होंने रिपे नहीं किया तो चाइना ने उसके बदले में हम्बनटोटा पोर्ट को ही निन्यानवे साल की लीज पर अपने लिए खुद ले लिया। उन्होंने बोला कि लोन नहीं रिपे कर सकते तो आप इसको 99 इयर्स की लीज पर हमको दे दीजिए। और वो dual purpose use project port है। यहां पर चाइना की कंटेनर शिप्स तो आ सकती हैं, साथ-साथ वहां पर उनकी मिलिट्री शिप्स भी डिप्लॉय हो सकती हैं और ये इंडिया के लिए बड़ी खतरे की बात है। ऐसी कुछ चीजें देखने को मिल रही थी। इसके अलावा देखिए और भी कुछ प्रॉब्लम्स देखा क्या गया कि चाइन, जो चाइनीज गवर्नमेंट है वो अपने इन्फ्लुएंस को उस समय बड़ा करने में इतना ज्यादा आतुर थी, उनका प्रायोरिटी सिर्फ इस बात पर था कि BRI कैसे भी कर करके दुनिया के कई देशों में पहुंच जाए और हमारा जोन ऑफ इन्फ्लुएंस बढ़ जाए और ये इसकी रीच ग्लोबल हो जाए। इसके लिए उन्होंने बिल्कुल भी इस बात की चिंता नहीं की कि जो प्रोजेक्ट है वो इकोनॉमिकली फिजिबल है या नहीं, इसको भी उन्होंने नज़रअंदाज कर दिया।
इसके अलावा और भी चीज की उन्होंने, उन्होंने प्रोजेक्ट के लॉन्ग टर्म इकोनॉमिक सस्टेनेबिलिटी के ऊपर में भी नहीं ध्यान दिया। ये भी नहीं देखा कि कोई प्रोजेक्ट के ऊपर में आज हम लोग फंडिंग कर रहे हैं तो लॉन्ग टर्म में वो इकोनॉमिकली सस्टेनेबल रहेगा या नहीं रहेगा। उनका ध्यान सिर्फ एक चीज पर था और वो ये कि चाइना का जोन ऑफ इन्फ्लुएंस कैसे बढ़ जाए, कैसे BRI की रीच ग्लोबल हो जाए। इनका पूरी प्रायोरिटी बस इसी पर थी और इसी कारण से आपको BRI कहीं ना कहीं फेल होते हुए नजर आया। तो फिर हुआ क्या, चाइना ने इसका रिस्पॉन्स दिया और रिस्पॉन्स किस तरीके से दिया, बाय लॉन्चिंग GDI, यानी कि ग्लोबल Development Initiative. और इसमें उन्होंने उन सभी कमियों को दूर करने की कोशिश की जो कि BRI में थी। देखिए, सबसे पहली चीज इसकी घोषणा की अगर हम लोग बात करें, चाइना ने इसकी घोषणा कहां पर की है? शी जिनपिंग सितंबर 2021 में जाते हैं अमेरिका में, यूनाइटेड नेशंस में, यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली को एड्रेस करने के लिए, और अपने 2021 के यूनाइटेड नेशंस एड्रेस में वो GDI की घोषणा करते हैं, GDI का मेंशन करते हैं, और उसकी जो ऑफिशियल लॉन्चिंग है वो की जाती है जनवरी 2022 में। जनवरी 2022 में जब ऑफिशियली इसको लॉन्च किया जाता है तो आप देखेंगे कि इस तरीके का एक डॉक्यूमेंट जारी किया जाता है, जिस डॉक्यूमेंट में चाइना GDI के बारे में दुनिया को एक्सप्लेन करता है। वो बताता है कि GDI है क्या, उसमें वो बैकग्राउंड बताता है। वो पहली चीज तो ये बताता है कि ह्यूमन सोसाइटी कई सारे तरीके के चैलेंजेस से घिरी हुई है, उसको दूर करने के लिए यूनाइटेड नेशंस के द्वारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स चलाए गए हैं, लेकिन वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स भी ठीक ढंग से पूरे नहीं हो पा रहे हैं, तो हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को पूरा करने में मदद करने वाले हैं, ये हमारी इनिशिएटिव है। तो आप देख रहे हैं कि उनकी जो इनिशिएटिव है वो अलग तरीके की है, इसकी लॉन्चिंग अलग जगह पर की जा रही है। और इसकी हम लोग देखिए अभी इनके कोर प्रिंसिपल्स और कॉन्सेप्ट्स की बात करें, ये भी, ये भी BRI से काफी अलग हैं। और इनके की एरियाज की अगर देख बात करेंगे तो वो भी काफी आपको अलग नजर आएंगे। पहले कोर कॉन्सेप्ट्स और प्रिंसिपल्स देखिए। इसके कोर कॉन्सेप्ट्स एंड प्रिंसिपल्स में है प्रायोरिटाइजिंग डेवलपमेंट, कि डेवलपमेंट को प्रायोरिटाइज किया जाएगा। पीपल सेंटर्ड इनिशिएटिव है, यहां पर लोगों के बारे में ध्यान रखा जाएगा कि लोगों की जिंदगी में असल में बदलाव आ रहा है या नहीं आ रहा है, ना कि सिर्फ ऐसा कि किसी गवर्नमेंट के साथ में कोई एक डील साइन करके एक बड़ा infrastructure प्रोजेक्ट कर दिया जाए, ऐसा नहीं। पीपल सेंटर्ड अप्रोच रखा जाएगा, पीपल सेंटर्ड प्रोजेक्ट्स किए जाएंगे, leaving no country and no one behind. इस बार ये ऐसा नहीं कर रहे कि कुछ ही देश इसमें शामिल होंगे, कुछ ही देश में infrastructure प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए जाएं। ग्लोबल ये जो यूनाइटेड नेशंस का सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स है, ये तो एक ग्लोबल गोल है, पूरी दुनिया भर में इसको इंप्लीमेंट करना है। तो इसको इन्होंने GDI को इन्होंने अलाइन कर दिया, सिंक्रोनाइज कर दिया सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के साथ। और sustainable development goals of United Nations ये तो पहुंचेंगे पूरी दुनिया भर में, हर जगह करना है, तो GDI की भी पहुंच हो जाएगी ग्लोबल, पूरी दुनिया भर में पहुंच जाएगा। इसके अलावा देखिए ये इसके और प्रिंसिपल की बात करते हैं तो बोलते हैं हार maintaining harmony between human and nature. BRI project में चाइना की बड़ी आलोचना हो रही थी कि ये economic सस्टेनेबिलिटी का तो ध्यान नहीं रख रहे, साथ साथ एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी का भी ध्यान नहीं रख रहे। इनके कई सारे प्रोजेक्ट्स की आलोचना हुई एनवायरमेंटल सस्टेनेबिलिटी को ओवरलुक करने के लिए कि इनके प्रोजेक्ट्स बहुत ज़्यादा पोल्यूशन कर रहे हैं, यहाँ पर एनवायरमेंट इंपैक्ट असेसमेंट को ध्यान में नहीं रखा जा रहा, सो, सोशल इंपैक्ट असेसमेंट को ध्यान में नहीं रखा जा रहा, ऐसी आलोचना हो रही थी। इसलिए इस बार इन्होंने GDI का एक इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल बनाया, किसको? Maintaining harmony between human and nature. इसके अलावा इन्होंने और क्या कहा कि ये इनोवेशन ड्रिवन होगा, नई टेक्नोलॉजीज, नई टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल करके दुनिया की प्रॉब्लम्स को दूर करने की कोशिश की जाएगी। चाइना आप देख रहे हैं कि जो फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के दौर में दुनिया प्रवेश कर रही है, इसका चैंपियन बनकर उभर रहा है, इसमें लीडिंग स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है। जैसे अभी तक के जितने भी इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशंस थे उनमें लीडर या तो यूरोप या तो अमेरिका हुआ करता था, लेकिन फोर्थ इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन की टेक्नोलॉजीज में अमेरिका को पूरी तरह से काउंटर कर रहा है चाइना। 5G देखिए, सबसे पहले अभी तक 1G, 2G, 3G, 4G सभी अमेरिकन कंपनीज लेकर आई है। 5G को लेकर आने वाला चाइना अमेरिका से भी पहले था। चाइना की एक कंपनी हुआवे ने पहले 5G के सारे सिस्टम्स को लॉन्च कर दिया। मशीन लर्निंग, क्वांटम सैटेलाइट, इस तरीके की तमाम टेक्नोलॉजीज हैं जिसमें चाइना लीड कर रहा है। तो चाइना का कहना है हम ऐसी टेक्नोलॉजीज का इस्तेमाल करके दुनिया के प्रॉब्लम्स को दूर करेंगे और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को बेहतर ढंग से इंप्लीमेंट करने और उनको पूरा करने में मदद करेंगे। इसके अलावा और इन्होंने प्रिंसिपल बनाया किसके लिए ग्लोबल डेवलपमेंट पार्टनरशिप की जाएगी। यूनाइटेड नेशंस को और दुनिया की जो मल्टीलेटरल डेवलपमेंट एजेंसीज हैं उनको पार्टनर बनाया जाएगा। तो ये ज्यादा इंक्लूसिव इनिशिएटिव बनाने की बात कर रहे हैं। इसके अलावा ये बोल रहे हैं ये एक्शन ओरिएंटेड होगा, यहां पर एक्शनेबल पॉइंट्स बताए जाएंगे और उनको ठीक ढंग से इंप्लीमेंट किया जाएगा। इसमें अलग-अलग प्रोजेक्ट्स के साथ में अलग-अलग जो कन्फेडरेशंस हैं, अलग-अलग दुनिया की एजेंसीज हैं, उनके साथ में एक सिनर्जी बनाई जाएगी।
अलग-अलग दुनिया के रीजन्स के साथ में इसमें सिनर्जी बनाई जाएगी, ऐसा इनका कहना है। इसमें जो की प्रायोरिटी एरियाज रखे गए उनको आप ध्यान से देखिएगा कि किस तरह से BRI से अलग है। इसमें जो की प्रायोरिटी एरियाज बनाई गई हैं वो बनाए गए हैं पॉवर्टी एलिविएशन, इसमें गरीबी को मिटाने वाले प्रोजेक्ट्स किए जाएंगे, डायरेक्टली ऐसे प्रोजेक्ट्स जो कि सीधे गरीबी पर वार करते हों। फूड सिक्योरिटी, ऐसे प्रोजेक्ट्स जो कि दुनिया में फूड सिक्योरिटी को इंश्योर करते हों, भूखमरी मिटाते हों, हंगर दूर करते हों। इसके अलावा COVID-19 को दूर करना, COVID-19 से जुड़े चैलेंजेस को दूर करना, वैक्सीन्स दुनिया भर में पहुंचाना, इसके ऊपर में काम किया जाएगा। डेवलपमेंट, ऊपर आपने देखा होगा एक प्रिंसिपल बनाया गया कि प्रायोरिटाइजिंग डेवलपमेंट, और डेवलपमेंट होगा कैसे, उसके लिए पैसे की आवश्यकता होगी, तो फाइनेंसिंग फॉर डेवलपमेंट ये एक इसका की पिलर, पिलर बनाया गया है। इसके अलावा अभी हम लोगों ने ऊपर देखा कि वो हार्मनी बनाने को एक प्रिंसिपल बना रहे थे, उसको इन्होंने इसका एक की पिलर भी बनाया है कि climate change and green development ये किए जाएंगे। ग्रीन प्रोजेक्ट्स के ऊपर में ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा, इंडस्ट्रियलाइजेशन को पुश किया जाएगा, डिजिटल इकॉनमी को बढ़ावा दिया जाएगा और कनेक्टिविटी पूरी दुनिया भर में इंप्रूव की जाएगी। इस तरीके के इनिशिएटिव्स इसके अंतर्गत रखे गए। तो ये सारी चीज़ें करके आप देख रहे हैं कि ग्लोबल Development Initiative को लॉन्च किया गया इन प्रिंसिपल्स और इन की प्रायोरिटी एरियाज के साथ में। फिर बात आती है कि अब जब ग्लोबल Development Initiative launch हो गया है तो फिर BRI का क्या होगा? क्या BRI बंद कर दिया जाएगा? नहीं। कि पहली चीज, BRI वहां के प्रेसिडेंट शी जिनपिंग का ब्रेन चाइल्ड था, तो उनके दिलो दिमाग के बहुत करीब है। तो निश्चित तौर पर जब तक शी जिनपिंग है BRI कहीं जाने वाला नहीं है, BRI रहेगा, BRI बंद नहीं होगा। और एक और जगह नजर आती है कि कैसे BRI ने बहुत इंपॉर्टेंट जगह ले ली है, वो बंद नहीं हो सकता। वो इसलिए क्योंकि चाइना की जो पार्टी है, चाइनीज कम्युनिस्ट पार्टी, उनके कॉन्स्टिट्यूशन में BRI प्रोजेक्ट मेंशन कर दिया गया, तो अब अपना वो कॉन्स्टिट्यूशन तो अमेंड नहीं करेंगे, तो निश्चित तौर पर BRI कहीं जा नहीं रहा। और फिर एक और चीज देखिए, ये 10 साल बाद क्यों अचानक से बंद कर रहा है? क्योंकि उनको जितना दुनिया के छोटे-छोटे देशों में अपने infrastructure प्रोजेक्ट्स कर करके उनको अपने डेट ट्रैप में फंसाना था, उनको बहुत ही इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजिक लोकेशंस पर जाकर के बैठना था, वो सब वो कर चुके। वो जो शुरुआती काम था उन्होंने कर लिया। ये इंडियन ओशन रीजन में आप देखिए 17 पोर्ट्स ऐसे हैं जहां पर कि चाइना का इन्फ्लुएंस है, उसमें से 7 पोर्ट ऐसे हैं जहां पर कि चाइना को डुअल यूज एक्सेस मिला हुआ है कि वहां पर उनकी मिलिट्री शिप डिप्लॉय हो सकती है।
दुनिया के इंपॉर्टेंट चोक पॉइंट्स पर उनको पोजीशंस मिल चुकी है। जिबूती में बैठ गए हैं वो। वो इंडोनेशिया में स्ट्रेट ऑफ मलक्का के पास में बैठे हुए, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के पास में बैठे हुए हैं। ऐसी ऐसी इंपॉर्टेंट चोक पॉइंट्स पर बैठ गए हैं। तो अब उनको लगता है कि ठीक है, हमारा जो काम करना था वो दस साल में BRI को जो काम करना था वो कर चुका। अब चलते हैं GDI की तरफ। अब अपना इमेज और अच्छा बनाते हैं, दुनिया में बेनोवोलेंट फेस लेकर आते हैं। तो BRI तो उनके लिए काम कर रहा है, जितना करना था वो कर चुका। BRI रहने वाला है, BRI कहीं जाएगा नहीं।